कि एलो दोस्तों कि मिंडोज एकाउंट पस्वर्ट को देख कैसे करते हैं कि यह आज हम सिखेंगे हीरें बूट सीडी के मद्ध हम से हैं हीरें बूट सीडी सॉफ्ट्वियर जो है इंटरनेट पर विल्वा है आप उसे डाउनलोड करके और पने बूटेवल बनाते उसमें इसको इस्टाल कर सकते हैं और इस यूजबी के द्वारा आप बूट करेंगी पीसी को तो मैं दिखाता हूँ आपको कैसे ब्रेक करते हैं इसके लिए सबसे परें आपको यूजबी में इंसर्ट कर दिए अपनी पंडाइब सिस्टम को रिश्टार्ट करिए और सिस्टम को अपने यूजबी से बूट कराएं यह जबी को आपको बूट करना है यह यह सुटी आइस एंटर और ही हमाल गया इसके लिए यहां पर हम आपको अपने यूजबी करना है इसके लिए यहां पर हम आफ लाइन एंटी तूजबी श्टार्ट सेवन पासवर्ट चेंजर इसको हम एंटर करेंगे यहां आपको एंटर करना है इसके लिए मारा सब्सक्राइब बूट आगे बुड़ेगा यहां आने के बाद प्रिए क्या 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 रहा है इस्टिफ पन सेलेक्ट इस्टिफ वेर्ज विंडो इस्टालेशन इस इसमें तीन पादिशन दिखा रहा है इसमें बूटिंग अप्शन है और सेंट थर्ट हमको फर्स्ट चलेक्ट करना है यहांने हमको प्रेस्ट करना है वान एंटर अगें एंटर अगें एंटर अब नीचे देखिए यहां लिखा हुआ है वन पासवर्ड रिसेट सेंट सिस्टम सेक्योटि सेंट हो फोल्डर होता है जहां हमारे कांट का पासवर्ड सेव होता है तुमको यही करना है इसलिए हम फिर से प्रेस्ट करेंगे वन एंटर अब यहां फिर एक उप्शन आ रहा है एडिट यूजर डाटा एंट पासवर्ड यानि फिर हमको वन टाइप करना है एंटर अब इसमें दिखा रहा है यह सारे हमारे सिस्टम यूजर है एड्मिस्ट्रेटर है अमन सिंग है जो मेरा डिपॉल्ट अकाउंट है हमको इसको यूजर करना है तो हमको टाइप करना होगा अमन सिंग कि मैं टाइप कर लिया उसके बाद हैंटर आप देखें यहां दिखा रहा है फरस्ट नमर पर क्लियर ब्लैंग यूजर पासवर्ड को को ब्लैंक की करना है वन टाइप करेंगे रटांटर यह कहा रहा है पासवर्ट क्लियर ऑके अब आगे क्या करना है सेलेक्ट एक्सलेसन मार्क पर क्वाइट करना तो सिंपली मैंने टाइप किया उसको एंटर मारा कि यहां पर क्वाइट करेंगे क्यों से क्यों मैंने टाइप किया और मारा एंटर अब वो एक चीज ध्यान दीजिएगा यहां अच्छी डाउन है अपनी उपार है यहां पूछता है कि एसार नो करने के लिए तो सिंपलियम को वाई करके एंटर मार देना है यह अप्शन को नीचे दिखा पा रहा था अब ओट दराइट फाइल बैक डू इट एंटर नो वाई फार एस तो हम ने वाई करके एंटर मार दिया एस होगे एडिट कंप्लीट हो गया अब हमको क्या करना है कंट्रोल आल डेल दबा के पीसी को रिश्टार्ट करना है कि मैंने कंट्रोल आले दबा दिया पीसी रन कर रहा है फिर कि मेरा एकाउंट है जिसको हम लोगने ब्रेक किया था और यह देखिए बिना पास्वर्ट की लॉगिन हो गया यानि हमने सक्सेस्फुली अपने अकाउंट का पास्वर्ट ब्रेक कर लिए है थैंस पर वाचिंग देखिए